मुरदबाद के थाना कटगर छेत्र के पीतनलगरी में कुछ जालसाज लोग गरीवों को मकान दिलवाने के नाम पर उगाही करते घूम रहे हैं जिसका खुलासा आज पुस समय हुआ जब कुछ इस्थानिया लोगों ने अपनी बात मीडिया के सामने रखी पिछले काफी समय से सूचना मिल रहे थी कि केंद सरकार की आवास यूजना के नाम पर अवैद उगाही की जा रही है और कुछ यूवक अपने हाथों में एक रैश्टर लेकर घूम रहे है गरीव लोगों से मकान पंजीकरन के नाम पर 300 से 500 रुपे की उगाही की जा रही है जो की गैर कानून है और अब तक इस गैंग में सैकडो लोगों को अपना शिकार बना लिया जबकि इन लोगों का कहीं से कहीं तक सरकारी संस्था से कोई संबंध नहीं है अज क्या यहां पर क्या हुआ है क्या प्रशानी आई है एक आप से सरकार की तरफसा है या पिसे प्राइवेट आपको किते रुपर देने का वादा किया है सरकार दाइलाग रुपर तीन सुमें कहीं मिलते हैं वे आपका नाम मेरा नाम ब्रेज किस हो जाब किस वाड में रहते हैं मैं बाट 14 में रहता हूं जी आज क्या मामला सामने आए मामला अंदर कली में लोगों से तीन तीन सुर्व लिये जा रहे थे और प्रदान मंतरी आवास योजना के बारे में कह रहे थे प्रदान मंतरी आवास योजना का है जी इसमें कितने लोगों से पैसे ले लिए हैं लगबख मेरे गाल से पाच्छे लोगों से पैसे ले लिए फिर हमने उनको कहा है तो पैसे बाप से दे दी हैं अभी पता नहीं दिया है नहीं दिया है लेकिन वो कह रहे थे हम दे देंगे पुछा सवासत ने मना कर दिया किसी को यह गुर्प्या देने की जगवाद पब्लिक टीवी आपकी आवाद